बिहार के खगड़िया का लड़का और चीन की रहने वाली लड़की की शादी की चर्चा जब शहर में होती है तो लोग बस उसके बारे में सुनते रह जाते हैं। दुल्हन एकदम भारतीय लड़की की तरह, दुल्हन का जोड़ा जो होता है वो पहनकर बैंड बाजा के साथ नाच रही थी, अपने हाथ में थाली लेकर दुल्हे का आरती उतार रही थी, वरमाला पहना रही थी और यह सब कुछ देखकर लोगों को अंदाजा तक नहीं हो रहा था कि ये लड़की जो इतने अच्छे से भारतीय परंपरा को निभा रही है, ये लड़की चीन की रहने वाली है। और इसके बाद हमने कहानी पढ़ा तो सोचा कि बिहार के खगड़िया जिले के रहने वाले राजीव गुप्ता और चीन की लड़की जिसका नाम लियू डन है, उस लड़की की प्रेम कहानी सुनाई जाए, सुनाई जाए कि कैसे चीन की लड़की को बिहार के लड़के से प्यार हुआ और इसके बाद दोनों ने शादी कर ली। बाकी नमस्कार, मेरा नाम है मोहित कुमार सिंह और आप Janta Junction देख रहे हैं। खगड़िया जिले के रहने वाले राजीव कुमार गुप्ता कुछ साल पहले चीन में पढ़ाई के लिए गए थे। वहां पर पढ़ाई करते वक्त उनकी मुलाकात हुई थी चीन की एक लड़की से, जो उनकी दोस्त बन गई। बताया जाता है कि कई सालों तक दोनों एक दूसरे के दोस्त रहे, लेकिन इसके बाद चीन की लड़की और बिहार के खगड़िया के रहने वाले राजीव गुप्ता को आपस में प्यार हो गया। इसके बाद राजीव गुप्ता ने अपने घर वालों को बताया, लड़की ने अपने घर वालों को बताया, लेकिन हमने पढ़ा कि राजीव के घर वालों को रिश्ता मंजूर नहीं था। अब आप सोचिए कि कई हजार किलोमीटर दूर किसी दूसरे देश की लड़की से जाकर अगर कोई लड़का कहे कि हमको प्यार हो गया है, हमको शादी करनी है, तो माँ बाप कितनी आसानी से तैयार होंगे। लेकिन 10 साल तक दोनों एक दूसरे के दोस्त रहे और 10 साल के बाद अंततः परिवार तैयार हुआ और बिहार के खगड़िया में राजीव गुप्ता की शादी हो गई। बताया जाता है कि जो खगड़िया के रहने वाले हैं रंजीत गुप्ता, उस रंजीत गुप्ता और उर्मिला देवी के बेटे का नाम है राजीव गुप्ता। राजीव को पढ़ने के लिए चाइना भेजा गया, वो चाइना में पढ़ाई करने गए और उनकी दोस्ती हुई लियू नाम की इस चाइनीज लड़की से, जो अब उनकी दुल्हन बन चुकी है। और उस लड़की से जब दोस्ती हुई तब दोनों को प्यार हो गया और उस प्यार को पाने के लिए 10 साल के बाद राजीव कुमार गुप्ता ने अपने घर वालों को मनाया और उसके बाद उस लड़की से शादी कर ली। लड़की का कोई परिजन इस खगड़िया स्थित जब शादी हो रही थी तब वहां पर शामिल नहीं हो पाया, क्योंकि लड़की के परिवार वालों को भारत सरकार के विदेश मंत्रालय के तरफ से समय पर वीजा नहीं मिल पाया।
वीजा नहीं मिल पाने के कारण वो नहीं आ पाए और अब चूंकि शादी जो है वो भारतीय रीति रिवाज, भारतीय परंपरा से हुई, तो पंडित जी ने जो डेट तारीख बताया था उस तारीख पर लड़की किसी प्रकार से आई और दोनों का शादी संपन्न हो गया। फिलहाल चीन की लड़की की शादी बिहार के खगड़िया जिले के रहने वाले राजीव गुप्ता से होती है और ये तमाम तस्वीरें, एक एक तस्वीर देखकर आप समझ पाएंगे कि चीन की लड़की कैसे एकदम भारतीय दुल्हन की तरह कपड़ा पहनकर एकदम भारतीय परंपरा के अनुसार पूरे के पूरे शादी को एंजॉय करती है। जब बैंड बाजा बजता है, सब लोग नाचते हैं, तब वहां पर वो लड़की भी नाचती है और वो लड़की एकदम भारतीय दुल्हन की तरह तैयार होकर शादी करने के लिए मंच पर जाती है और फिर बिहार के राजीव गुप्ता से उसकी शादी संपन्न होती है और वो बिहार की, भारत की बहू बन जाती है। फिलहाल राजीव गुप्ता और चीन की रहने वाली लियू की कहानी, प्रेम कहानी आप कहिए, हमने आप तक पहुंचा दी है। आपकी इस पर क्या राय है कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा। आगे की तमाम खबरों के लिए जो भी खबर राजनीति की दुनिया से जुड़ी हुई या जो भी तमाम जानकारी आएगी, सब कुछ हम आप तक पहुंचाएंगे। आप तमाम खबरों के लिए हमारे साथ बने रहिएगा। हमारे Facebook पेज को लाइक कीजिएगा, YouTube चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। बाकी कैमरे के विशाल खड़े हैं और मैं मोहित कुमार सिंह। बहुत बहुत धन्यवाद।